जय हिंद दोस्तों। देखिए अभी दोस्तों जो हम आपको वैकेंसी बता रहे हैं ना, ये वैकेंसी है ट्वेल्थ लेवल का, ठीक है। और यदि दोस्तों आप एक बार इसका बढ़िया से तैयारी कर लेते हैं, डेफिनेटली आपका नौकरी रखा हुआ है, कोई इस पर रोक नहीं सकता। बस थोड़ा सा आपको मेहनत करना होगा। इस पे दोस्तों कंपटीशन बाकी की तुलना में एकदम बहुत कम है। यदि दूसरा वैकेंसी में देखेंगे ना कि 90% वहां पर कंपटीशन है, तो यहां पर दोस्तों 20%, 10% इस तरह कंपटीशन है। क्योंकि इस ये ऐसा वैकेंसी है कि लोग इस पे थोड़ा सा मेहनत करने से भागते हैं, एकदम लोगों को सीधा नौकरी चाहिए। उंगली दोस्तों थोड़ा सा टेढ़ा करने की ज़रूरत है, मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि सब एक जगह यदि भागोगे तो फिर तब तो वहाँ पर कंपटीशन बढ़ेगा ही बढ़ेगा। यहाँ भी दोस्तों आपको दिमाग लगाना है और इस वैकेंसी को भरना है। इस वैकेंसी में दोस्तों आपको, आप विश्वास नहीं करोगे कि बारहवीं पास होकर के आपको 45,000 प्लस सैलरी मिलेगा, ठीक है। और एकदम राजा वाला नौकरी है, राजा वाला, ठीक है। जो आप काम जानोगे ना, आपके, आप जो काम करोगे दूसरा कोई कर ही नहीं पाएगा, तो आपकी वैल्यू कितनी ज़्यादा होगी इस बात को आप सोच करके देखो। आपको डिपार्टमेंट मिलेगा, एकदम मस्त मस्त डिपार्टमेंट मिलेगा, जैसे कि इनकम टैक्स, ठीक है, आपका जैसे कि हो गया रक्षा विभाग, ठीक है, गृह विभाग, तो बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया डिपार्टमेंट आपको इस पे मिलेगा। मस्त डिपार्टमेंट है, कंपटीशन कम है, कट ऑफ भी कम जाता है थोड़ा सा, लेकिन मेहनत करने की ज़रूरत होगी, कोई नहीं करना चाहता है, ठीक है। बस आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, जो जो दिमाग लगाया है उसका सिलेक्शन हुआ है आज तक, यही रिकॉर्ड है। तो अभी आपके पास मौका है, यदि आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, ठीक है, और आपका उम्र 18 से 30 साल है तो आप मौका मत गंवाइए। और यदि आप ओबीसी हैं तो 18 से 33 साल उम्र है तो आप ऐसा मौका मत छोड़ो। और यदि आप एस सी एस टी हो तो 18 से 35 साल है तो आप ऐसा मौका को मत छोड़िए, क्योंकि एक बार उम्र निकल गया तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को नहीं भर पाइएगा। फॉर्म भरने में दोस्तों केवल सौ रुपया पैसा लगेगा आपका, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा, हज़ार दो हज़ार पंद्रह सौ वाला वैकेंसी नहीं है, केवल सौ रुपया इस पर फॉर्म भरने में पैसा लगता है। तो ये कौन सी वैकेंसी आपको डेफिनेटली आज से तैयारी शुरू कर देना है, क्योंकि इस पर ज़्यादा समय आपके पास बिल्कुल भी नहीं है। तो यदि आपको इस पर पक्का नौकरी लेना है तो अभी से दोस्तों आपको प्रिपरेशन चालू करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी आप इस पर सिलेक्शन ले पाइएगा। कौन सा डिपार्टमेंट है हम सब चीज बता देंगे, एग्जाम डेट वगैरह सब चीज क्लियर कर देंगे। ध्यान से देखिए और समझिए। देखिए दोस्तों इस वैकेंसी का जो विभाग है, डिपार्टमेंट, यानी एक तरह से बोलेंगे इस वैकेंसी का नाम क्या है, तो इस वैकेंसी का नाम है दोस्तों एसएससी स्टेनोग्राफर नई वैकेंसी 2024। अब स्टेनोग्राफर सुनकर के भाग मत जाना, ठीक है, ध्यान से सुनो। स्टेनोग्राफर दोस्तों कोई हार्ड चीज नहीं है, बस 2-3 महीना यदि आप ऑनलाइन भी सीख लेते हो ना।
क्योंकि अभी आपका एग्जाम दोगे तभी स्टेनो टेस्ट नहीं होगा। स्टेनो टेस्ट पहुंचते पहुंचते आपका लगभग छह महीना लग जाएगा, ठीक है। एग्जाम तो जल्दी हो जाएगा, लेकिन स्टेनो टेस्ट पहुंचते पहुंचते दोस्तों इस पर टाइम लगेगा। तो अभी आपके पास अच्छा खासा टाइम है। अच्छा से यदि दोस्तों आप दो तीन महीना, दो से तीन महीना, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा एक सौ दिन, ठीक है, हंड्रेड डेज, हंड्रेड डेज यदि आप स्टेनो सीख लेते हो ना, तो आप दोस्तों यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा ट्रिक लगाओगे, दिमाग लगाओगे, आप स्टेनो जरूर सीख जाओगे। यूट्यूब पर दोस्तों लाखों वीडियोस पड़ा हुआ है। देखिए इस पे योग्यता की बात करेंगे तो टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए, ठीक है। इस पे दोस्तों तीनों तीनों हम लिख देते हैं, तीनों मतलब आर्ट्स भी भर सकते हैं, साइंस भी भर सकते हैं, कॉमर्स वाले भी भर सकते हैं। इस पे दोस्तों दो तरह का सीट निकलता है, एक होता है दोस्तों ग्रेड सी के लिए और एक होता है ग्रेड डी के लिए, ठीक है। Stenographer grade C, stenographer grade D. Stenographer को हिंदी में बोलते हैं आशु लिपि, समझ में आ गया। ग्रेड सी में यदि बात करेंगे तो 18 से दोस्तों 30 साल एज लिमिट मांगेगा और इसमें 18 से 27 साल आपका एज लिमिट मांगेगा। क्लियर है। अब दोस्तों आपको हम बता देते हैं कि इस पे प्लस ओबीसी को तीन साल छूट मिलेगा, एससी एसटी को पांच साल की उम्र में छूट मिलेगा। इस पे भी ओबीसी को तीन साल छूट मिलेगा, एससी एसटी को पांच साल की उम्र में अच्छा खासा छूट देखने को मिल जाएगा। अप्लाई करने में दोस्तों जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस सभी को। देखिए दोस्तों आप लोग हमेशा बोलते हैं कि सर मेरा एग्जाम नहीं निकल रहा है, हम ये फॉर्म भरे थे, मेरा इसमें नहीं हुआ, मेरा इसमें नहीं हुआ। अच्छा आप लोग रियली में बताइए कि क्या आप लोग मॉक टेस्ट लगाते हो? मॉक टेस्ट लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मॉक टेस्ट लगाने से क्या होता है कि आपको अपनी कमजोरी, आपको अपना लेवल पता चलता है कि मेरा तैयारी कितना है। आप पढ़ते बहुत अच्छा है, तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आप कितने स्तर पे हो, आपका लेवल क्या है, क्या आपका कमजोर है, क्या अच्छा है, इसको जानना जरूरी है। उसके लिए जरूरी है मॉक टेस्ट लगाना। और मॉक टेस्ट दोस्तों बहुत महंगा नहीं होता है। Prepp App- पर दोस्तों केवल एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको हर एग्जाम का मॉक टेस्ट मिल जाएगा। भले वो बिहार पुलिस हो, यूपी पुलिस हो, रेलवे हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, कुछ भी हो, जो भी कंपटीशन का आप फॉर्म भरोगे सबका मॉक टेस्ट इस पर आपको मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा और कोई बड़ा पैसा नहीं लग रहा। एक सौ निन्यानवे रुपये में पूरे साल भर आप मॉक टेस्ट लगा सकते हो। तो अभी कूपन कोड यूज करोगे तो आपको यहाँ पर और यहाँ सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। बाकी एस सी एस टी महिलाओं का इस पर कोई पैसा नहीं लगता है, फ्री में आप फॉर्म फिलअप यहाँ पर कर पाओगे, ठीक है। अभी इसका अप्लाई डेट वगैरह सब चीज क्लियर करेंगे। सबसे पहले इसका सिलेक्शन का प्रक्रिया समझते हैं कि इस पे दोस्तों चयन प्रक्रिया क्या रहेगा। देखिए चयन प्रक्रिया यानी प्रोसेस। तो सबसे पहले दोस्तों आपका इस पे लिखित परीक्षा होगा, जिसको बोलते हैं रिटर्न टेस्ट, आपका सीबीटी परीक्षा लेगा, ठीक है, ऑनलाइन आपका परीक्षा होगा। इसके बाद दोस्तों दूसरा परीक्षा होगा शॉर्ट हैंड का आपका टेस्ट होगा, ठीक है ना, शॉर्ट हैंड का टेस्ट होगा, घबराइएगा मत, कैसे होगा हम बता देंगे। इसके बाद तीसरा में आपका डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और फिर आपका ज्वाइनिंग इस पे कर देगा। एक चीज ध्यान दीजिएगा कि इस पे हाइट का जरूरत नहीं है, इस पे चेस्ट का जरूरत नहीं है, इस पे रनिंग नहीं होगा, इस पे दोस्तों लॉन्ग जंप, हाई जंप, ये सब कुछ नहीं है। तो इस वैकेंसी में ये सब झंझट का जरूरत नहीं है, ठीक है। हाइट, चेस्ट, रनिंग, दौड़, फील्ड, ये सब कोई मतलब नहीं है। एकदम मस्त ऑफिस वाला नौकरी है दोस्तों, कितनों हाइट है कितनों चेस्ट है भर सकते हैं। देखिए अब यहाँ पर हम आपको बता देते हैं दोस्तों कि रिटर्न जो परीक्षा होगा, पहला परीक्षा, इसका सिलेबस क्या रहेगा, क्या क्या आपको पढ़ना होगा, ध्यान से देखिए। तो देखिए लिखित परीक्षा में दोस्तों इसका सिलेबस क्या कहता है कि इस पे दोस्तों मेनली तीन सेक्शन से ही आपका क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तीन सेक्शन से क्वेश्चन पूछेगा। एक तो पूछेगा आपका जीके और जीए, जीए मतलब सीए बोल देते हैं करंट अफेयर्स, और जीए मतलब हो गया जनरल अवेयरनेस, दोनों एक ही चीज है। तो करंट अफेयर्स और जीके मिलाकर के पचास ठो क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। दूसरा नंबर में आपका रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग से दोस्तों आपका यहाँ पर 50 क्वेश्चन पूछेगा। और तीसरा नंबर में आपका दोस्तों यहाँ पर देगा इंग्लिश, इंग्लिश से दोस्तों 100 क्वेश्चन यहाँ पर पूछता है, ठीक है। तो देखिए 50, 50, 100 और 100, 200 क्वेश्चन हो गया। इस पे पूछेगा टोटल 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स, क्लियर है। इसके बाद समय आपको कितना मिलेगा दोस्तों, इस पे समय आपको मिलेगा दो घंटा, टू आवर्स आपको टाइम दिया जाएगा। वन बाय थ्री का नेगेटिव मार्किंग रहेगा, क्वेश्चन गलत कीजिएगा तो माइनस मार्किंग बेस पे है। समझ में आ गया? ये है इसका पैटर्न और इसका सिलेबस हमने आपको बता दिया। अब दोस्तों जो जो विद्यार्थी यहाँ पर पास हो जाएंगे इसका कट ऑफ को क्लियर कर लेंगे, और कट ऑफ दोस्तों बहुत कम जाता है, ठीक है, क्योंकि फाइनल तक दोस्तों बहुत सारे विद्यार्थी डर के मारे नहीं भरते हैं कि क्या होगा, हम नहीं जानते हैं कैसे होगा, लेकिन यदि हिम्मत करके आगे बढ़ोगे, मेहनत करोगे तो आप सीख लोगे और नौकरी आपका रखा हुआ है, ठीक है। बट आपको अपने दिमाग में बैठाना होगा कि हम स्टेनो सीख लेंगे, और नहीं सीखोगे तो अब तो फिर दिक्कत है। सीखना होगा आपको, तीन महीना चार महीना टाइम दोगे ना तो एकदम पक्का सीख लोगे। एक चीज दोस्तों याद रखिएगा कि किसी भी चीज पर आप टाइम दीजिएगा तो उसको सीख जाइएगा, किसी भी चीज पर बस टाइम देना होगा, ठीक है। तो ये इसका सिलेबस था। अब हम दोस्तों आपको इसका बताते हैं कि स्टेनो टेस्ट में क्या होता है, तो ध्यान से देखिए। स्टेनो टेस्ट में दोस्तों आपका यहाँ पर होगा, देखिए ग्रेड सी और ग्रेड डी। ग्रेड सी की यदि बात करेंगे दोस्तों तो आपका hundred W P M word per minute आपको स्पीड मांगेगा शॉर्ट हैंड का, और ग्रेड डी में दोस्तों आपका 80 डब्ल्यू पी एम का स्पीड मांगेगा। क्लियर है? ये अलग अलग स्पीड यहाँ पर लिखा गया, और दोनों में दोस्तों आपको समय मिलेगा इस पे भी 10 मिनट और इस पे भी 10 मिनट, ठीक है। अब होगा क्या, ध्यान से सुनिए। एक ऑडियो बजेगा, ठीक है, ऑडियो बजेगा कुछ भी, जैसे कि आदरणीय सभापति महोदय, आज मैं आप लोगों के समक्ष कुछ बोलना चाहता हूं, आप इस बात को ध्यान से समझिएगा, सुनिएगा। तो ये जो बोल रहे हैं ऑडियो में जो सुनाई दे रहा है, भाषण चलेगा या कुछ भी होगा, उसको सुन करके आपको कॉपी में लिखना होगा। स्टेनो में ऐसे ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ऐसे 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 करके इस टाइप से कुछ लिखा जाता है, तो आपको कोर्ट में लिखना होगा शॉर्ट में। जैसे कि कोर्ट में जज साहब जो है फैसला सुनाते हैं तो जितना कुछ बोलते हैं उतना कुछ देखिएगा उनके आगे वाले टेबल में दो ठो बैठा हुआ रहता है, वो दोनों क्या करता है, लिखता है, ठीक है, वो मतलब फुल स्पीड में लिखता है, ठीक है, कोड में लिखता है, तो उसका लिखने का ढंग ही अलग होता है, उसी को स्टेनो बोलते हैं। तो 10 मिनट आपको टाइम देगा, इस पे भी 10 मिनट। ग्रेड सी के लिए 100 का स्पीड मांगेगा और ग्रेड डी में 80 का स्पीड मांगेगा, ठीक है। टोटल दोस्तों आपका इस पे एक में 1000 वर्ड बोलेगा, 1000 वर्ड बोलेगा और एक में 800 वर्ड बोलेगा, ठीक है, 800 वर्ड्स आपको ग्रेड सी और ग्रेड डी अलग अलग यहाँ पर वर्ड्स दिया जाएगा, ठीक है, और ऑडियो में रहेगा। इसके बाद दोस्तों ये जो आप लिख लीजिएगा, इसको फिर से कंप्यूटर पे टाइप करने बोलेगा, कंप्यूटर पर बोलेगा इसको टाइप करो। जैसे नॉर्मल, जैसे मैं खाता हूँ तो यहाँ पर लिख दीजिएगा आप कीबोर्ड से मैं खाता हूँ, लेकिन आप पेन पेपर से कैसे लिखे होंगे, कुछ इस तरह से लिखे होंगे, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। अब उसी को देख करके इस तरह से टाइप करना है कंप्यूटर में। तो पहला प्रोसेस तो ऑडियो सुन के इस तरह लिखना पड़ेगा, इसके बाद जो कॉपी में आप लिख लीजिएगा उसी को देख के टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टेनो यदि आप सीख लेते हो तो इससे बेहतर नौकरी कुछ भी नहीं है। आप इनकम टैक्स में जा सकते हो, रक्षा मंत्रालय में जा सकते हो, मतलब बहुत तरह का मंत्रालय में जा सकते हैं और सैलरी दोस्तों ज़बरदस्त मिलता है। बड़े-बड़े ऑफिसर के साथ आप रहोगे, ठीक है, बड़े-बड़े ऑफिसर के साथ रहोगे, जज के सामने जो बैठे रहते हैं स्टेनो, वो सब ज़्यादा क्वालिफाई नहीं होते हैं, वो normal graduation, normal twelfth pass student ही बैठता है, ठीक है। और प्रैक्टिस मेन है आपका काम, आप स्किल, ठीक है, एक बार सीख लोगे ना तो आपका कोई कॉम्पिटिटर नहीं है, क्योंकि लोग दोस्तों सीधा रास्ता चुनते हैं, आपको थोड़ा सा टेढ़ा चुनना पड़ेगा तभी आपका इस पर नौकरी होगा, ठीक है। तो आप इसका तैयारी कीजिए। अब हम आपको बताते हैं कि इसका अप्लाई डेट कब है। तो देखिए ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, जुलाई में 16 जुलाई, ठीक है, 16 जुलाई 2024 को फॉर्म आएगा, क्लियर कर लेना, नोट कर लो डेट को। और हाँ, डेट दोस्तों एसएससी एक दो दिन बढ़ा भी देती है, जैसे कि एसएससी एमटीएस 7 तारीख को आना था लेकिन नहीं आया, लेकिन आ जाएगा एक दो दिन में। सीएचएसएल भी दोस्तों टाइम पे आना था, 5 दिन बाद आया। तो इस तरह से अब टाइम पे नहीं आएगा तो ये मत बोला कि नहीं आया सर, लेकिन आएगा, 10 दिन बाद आए, 5 दिन बाद आए, क्योंकि एसएससी जो है कैलेंडर को फॉलो नहीं कर पा रही है पूरे बढ़िया ढंग से अभी, ठीक है। धीरे धीरे सब चीज़ ठीक होगा, उसका कुछ डिपार्टमेंटल इशू हो सकता है, तो आप इस पर ध्यान मत दीजिए, तैयारी में लग जाइए यदि नौकरी लेना है तो। तो इससे बढ़िया वैकेंसी दोस्तों अभी फिलहाल कुछ भी नहीं है, डेफिनेटली इसका तैयारी कीजिए और नौकरी लेकर के दिखाइए। उम्मीद करेंगे आपको बढ़िया से मैंने सब चीज़ बढ़िया ढंग से समझा दिया है। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी पाने के लिए कमेंट कीजिएगा, उस पर हम वीडियो बना देंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।